नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फाइनली जैसी रैक मुझे चाहिए थी वैसी रैक मैंने खरीद ली है। ये रैक मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई, इसलिए मैंने आपके साथ ये वीडियो शेयर करना ज़रूरी समझा। ये रैक हमने Flipkart से ली है। इस तरह देखिए रैक हमारे पास आई है। इसके चार पार्ट है। अभी हमें इसे जोड़ना है और इसके चार पैर दिए हैं। सबसे पहले इसके जो दो पार्ट है उसे हम इसके पैर लगाएंगे। इस तरह देखिए हमने इसके पैर लगा लिए हैं। अब हम इसका तीसरा पार्ट जोड़ेंगे। जो इसकी डिज़ाइन है वो हमें अंदर के साइड लेनी है और अभी हमें इसका तीसरा पार्ट लेना है और इसके अंदर फंसा देना है। बहुत ही आसान तरीके से ये रैक तैयार हो जाती है। इस रैक के पार्ट निकल जाते हैं, इसलिए इसकी साफ सफाई भी करना हमारे लिए आसान हो जाता है। रैक को देखिए हमने जोड़ लिया है। ये रैक बहुत ही ज़्यादा मजबूत है और ये स्टील की रैक है। बहुत दिनों से सोच रही थी किचन के लिए प्लास्टिक की रैक लूँ या मेटल की या स्टील की। मैंने यहाँ पे स्टील की रैक ली है। इसके अंदर जगह बहुत सारी दी है, इसलिए इसमें हम सामान भी बहुत सारा रख सकते हैं। इस तरह हम इसके अंदर बॉटल रख सकते हैं, मसाले का डिब्बा रख सकते हैं। ये रैक तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। किचन में देखिए जगह भी बहुत कम लगती है। इस तरह मैंने किचन में इस रैक को रखा है। डिब्बे रखने के बाद भी इसके सामने बहुत सारी जगह बाकी है। इस रैक में जगह बहुत सारी दी हुई है, इसलिए ये रैक मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। अगर आप किचन के लिए रैक ढूंढ रहे हैं तो आप इस रैक को ले सकते हैं। ये रैक बहुत ही बढ़िया है और मजबूत है। ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। धन्यवाद।